और अब बात करेंगे साइबर सिटी गुड़गाओं के एक जाने माने मॉल में जिस्म फरोशी का भंडा फोड हुआ है मॉल की भीतर खुले स्पा सेंटरों की आड में ये गंदा धंदा चल रहा था पुलिस ने चापा मारकर 25 लोगों को गिरफतार किया है गिरफतार लोगों में 15 युपतियां भी है चमचमाते मॉल के भीतर की काली हकीकत इस्पा की आड में सेक्स रैकेट का भंडा फोड साइबर सिटी के इस्पा सेंटर की ये है असली दिल्ली से सटा चमचमाता साइबर सिटी गुडगाओं उची इमारतें और चमचमाते मॉल हैं जिसकी पहचा गुडगाओं का एमजी रोल खचा खच भरा रहने वाला ग्रैंड मॉल आम आदमी कैसे सुच सकता था किस मॉल के भीतर भी किसी कोने में जिस्म परोशी का धंधा चल रहा होगा इस अंधेरे कोने की काली हकीकत से पुलिस अभी अभी वाकिफ हुई या इस हकीकत की भनक उन्हें अर्से से थी ये एक बड़ा सवाल हो सकता है खेर एक कहावत है देर आए दुरुस्ता है मंगलवार की राज जब गुरगाओं पुलिस की टीम ने शहर के जाने माने इस्पा सेंटर्स में से एक जेवन इस्पा में छापा मारा तो इस्पा सेंटर की काली हकीकत सब के सामने बेपर्ध हो गई इस्पा सेंटर की आड में जिस्म फरोशी का गंदा धंधा चल रहा था दरसल इस्पा में रिसेप्शन काउंटर पर तो मसाज के लिए ही बुकिंग होती थी लेकिन दस बाई आठ के तन कमरे में शुरू होता था वो खेल जिसे कमरे के बाहर गंदा धंधा कहा जाता है पुलिस की गिरफ्ट में कैमरे के सामने अपने चेहरों को छुपाते ये वही लोग है जिने पुलिस ने इस्पा सेंटर से गिरफ्टार किया है पुलिस का कहना है कि अब वो गुडगाओं में चल रहे स्पा सेंटर्स पर अब पैनी नजर रखेगी गुडगाओं पुलिस ने चापे मारी में बुकिंग का रिकॉर्ड भी अपने कपजे में ले लिया है जेवन में हुए सेक्स रैकेट के भंडा फोड के बाद उमीद है कि शहर के दूसरे मसाज सेंटर और इस्पा अब अपनी दुकान समेठने की तैयारी शुरू कर चुके होंगे लेकिन सवाल ये है कि जिस फरोशी के लिए सबसे सेफ सेंटर्स माने जाने वाले इन इस्पा और मसाज सेंटर्स का मिसटर साइबर सिटी गुर्गाओं में पूरी तरह डाउन हो पाएगा रवेन सिंग दिल्ली आज तक हुआ हुआ है